हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel success talks with kannu में। तो आज सुबह सुबह एक नई update hssc की तरफ से हाई कोर्ट का हवाला देकर आई है कि जो पाँच नंबर आप लोगों को मिलते थे सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के, वो अब नहीं मिलेंगे टीजीटी एग्ज़ाम के लिए। खास करके अभी जो update आई है वो आई है टीजीटी एग्ज़ाम को लेकर। लेकिन ये इन्होंने एक बात और बोली है साथ में कि ये दूसरे बच दूसरे एग्ज़ाम्स पर भी इसका असर पड़ सकता है। तो दूसरे एग्ज़ाम कौन से है? या तो ग्रुप डी का है या ग्रुप c का है, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम्स पर भी इसका फ़र्क पड़ सकता है पाँच नंबर का। तो पाँच नंबर जो है ना, वैसे पहले भी मैंने बोला था, पहले अपनी बात हुई थी पाँच नंबर पे कब हुई थी, हाँ, जब ये पता ही नहीं चलता था बच्चों को कि पाँच नंबर किसको मिल रहे हैं किसको नहीं मिल रहे। तो बच्चों को ये था कि भी मेरी इनकम इतनी है, मेरे को पाँच नंबर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। तो ऐसी कुछ बात थी उस टाइम पे। तो उस टाइम पे भी मैंने ये बात बोली थी कि अगर पाँच नंबर जो है ना, अगर एक तरीके से ट्रांसपेरेंसी लेके आनी है तो अगर बंद हो जाए तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ये बात मैंने बोली थी कि अगर पाँच नंबर जो है, अगर पेपरों में ट्रांसपेरेंसी लेके आनी है तो बंद हो जाए तो बढ़िया। तो इसको बच्चे नेगेटिव ना लेके चले। अगर ये बंद भी होते हैं ना, तो ये बच्चे सोच रहे हैं कि अगर हाँ कि मैं मतलब कि सोशल सोशल इकोनॉमिकल एरिया के मेरे को मिल रहे थे, जिसके घर पे नौकरी नहीं है ये, तो ये कोई ना कोई सिस्टम ज़रूर निकालेंगे। देखो, हर एक बच्चा मेहनत कर रहा है। अगर किसी के घर पे नौकरी है भाई, तो वो दूसरा बच्चा भी नौकरी का इच्छुक है, वो भी मेहनत तो वो भी कर रहा है ना। तो इससे अमीर, मेरे को ऐसे लगता है कि शिक्षा का अमीर और गरीब से कोई लेना देना नहीं होना चाहिए, ऐसी बात होनी चाहिए, है ना। अब जैसे एस सी, ओ बी सी और जनरल, इनमें थोड़ा सा ऐसा होता है। बहुत सारे बच्चे मैंने जनरल में ऐसे देखे हैं जो इतने ज़्यादा मतलब कि अमीर नहीं है, है ना। तो घर पे अगर क्लर्क की भी नौकरी है तो क्या सिस्टम कितना हो जाएगा। लेकिन फिर भी आप ये देखो कि वो बंदा अपने दम पे काम करना चाह चाह रहा है, तो उसको वो पाँच नंबर नहीं मिल रहे। तो ये कहीं ना कहीं मेरे को ऐसे लगता था कि ये बच्चों के साथ थोड़ा सा है, ऐसा सिस्टम है। तो इस पे हाई कोर्ट भी सोच रहा है थोड़ा सा कि ये पाँच नंबर जो एक्स्ट्रा मिल रहे हैं ये किस लिए मिल रहे हैं, क्योंकि एससी को कोटा पहले मिल जाता है, ओबीसी को कोटा पहले मिल जाता है। अब अगर कोई गरीब है तो ईडब्ल्यूएस आ गया, ईडब्ल्यूएस को पहले मिल जाता है, फिर एक्स्ट्रा ये पाँच नंबर। और इसमें ना तो कोई ट्रांसपेरेंसी आई है, ना लिख के देते कि तुम्हें पाँच नंबर मिले हैं या नहीं मिले हैं। तो ये चीज़ें जो है ना, ये बच्चों को तंग कर रही थी कहीं ना कहीं। तो अगर आता है तो इसमें बच्चे आप लोग ये मत सोचें कि भी मतलब कि हमारा आ, मतलब कि सिस्टम ख़राब हुआ है, इससे सिस्टम ख़राब नहीं होएगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ जी ऐसी बात है, तो आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, अपने रिव्यू ज़रूर देना इस बात पे कि अगर ये ऐसा होता है आने वाले टाइम में तो सही रहेगा या गलत रहेगा। तो अपने कमेंट ज़रूर करें। ये टीजीटी भर्ती पे हुआ एक बार, तो इन्होंने साथ के साथ ये तो बोल ही दिया कि ग्रुप डी और ग्रुप डी और c का नाम नहीं लिया, दूसरे एग्जाम्स पर भी फर्क पड़ सकता है, दूसरे एग्जाम तो अपने यही रह जाते हैं मेनली, ठीक है। तो ओके, ठंड बहुत है, बैठ के पढ़ते रहो। Okay, thank you so much.